नमस्कार दोस्तों, Mr Tony tech YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि Binance account को किस तरह से परमानेंटली डिलीट करना है, क्योंकि इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं किस तरह से Binance account को अगर आप डिलीट करना चाहते हैं, क्लोज करना चाहते हो तो किस तरह से करना है। तो सबसे पहले आपको Binance account को ओपन कर लेना है और मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ किस तरह से इसको परमानेंटली डिलीट करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पे आ जाना है, अकाउंट वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। Then अब आपको करना क्या होगा, तो यहाँ पे आपके सामने ऊपर में शो हो जाएगा इस तरह का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है प्रोफाइल वाले आइकन पर। जैसे ही इस पर क्लिक करोगे फिर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। अब आपको करना क्या होगा, फिर से यहाँ पे ऊपर में इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करते हो आपको थोड़ी देर वेट कर लेना, आपके सामने इस तरह का इंटरफेस शो हो जाता है। तो आपके सामने यहाँ पे फिर से शो हो जाएगा सिक्योरिटी का ऑप्शन, इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपको थोड़ी देर वेट कर लेना है, आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। सबसे नीचे में आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपके सामने मैनेज अकाउंट वाला ऑप्शन दिख जाता है। तो सबसे नीचे में देखो यहाँ पे मैनेज अकाउंट वाला ऑप्शन आ जाता है, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाता है। फर्स्ट में आता है कि डिसेबल अकाउंट, यहाँ पे देख सकते हो डिसेबल अकाउंट, और सेकंड में आता है डिलीट अकाउंट। तो आप परमानेंटली डिलीट करना चाहते हो तो डिलीट अकाउंट वाले सेक्शन पे करना है, और अगर आप डिसेबल करना चाहते हो तो डिसेबल करके आप कभी भी इसको एक्टिवेट कर सकते हो। तो डिलीट वाले अकाउंट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने यहाँ पे रीज़न पूछा जाएगा। यहाँ पे तीन रीज़न पूछा जाएगा कि आप इसको क्यों डिलीट करना चाहते हो। तो इसमें से आप कुछ भी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे no longer want to use this account, यहाँ पे फिर मल्टीपल अकाउंट, अदर्स अकाउंट, अगर आप यहाँ पे जो कुछ भी करना चाहते हो तो मैं यहाँ पे अदर्स चूज कर लेता हूँ। तो यहाँ पे चूज़ कर लेना है, यहाँ पे कुछ भी आपको टाइप कर देना है, यहाँ पे कमेंट में कुछ भी लिख देना है आपको। यहाँ पे I don't want to trade, मैं ट्रेड करना नहीं चाहता। Then continue वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। इस पर जिससे आप क्लिक करोगे आपके सामने यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन आ जाता है। सबसे पहले इसको पढ़ लेना है कि इसमें क्या है। तो आपके Binance account में कोई भी यहाँ पे डॉलर में कुछ भी यहाँ पे फंडिंग नहीं रहना चाहिए, जो भी है आप उसको विड्रॉल कर लो। अगर आपका यहाँ पे विड्रॉल रहता है तो आप इजीली इसको बंद कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो। Then accept work continue वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। Then आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। अब आपको करना क्या होगा, यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना है और यहाँ पे डिलीट अकाउंट वाले सेक्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे या आपके यहाँ पे ईमेल आईडी पे वेरिफिकेशन कोड जाता है, तो आपको यहाँ पे कोड यहाँ पे इंटर करना है। तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल पे जैसे कोड जाता है, कोड इंटर करने के बाद सबमिट वाले सेक्शन पे जैसे आप क्लिक करोगे तो आपका अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो I hope आप समझ गए होंगे किस तरह से इसको डिलीट किया जाता है। मैं यहाँ पे अकाउंट को क्लोज करने वाला नहीं हूँ, आप लोग ईजिली कर सकते हो। तो अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेशन वाले लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे यूट्यूब चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।